Hi guys, this is Ankit and you watching Techh9 Official YouTube channel. Guys, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे आप अपने Instagram आईडी को गूगल में रैंक करा सकते हैं, यानी गूगल में इंडेक्स करा सकते हैं। अगर आपका Instagram आईडी कोई सर्च करे तो उसको आपके Instagram आईडी सबसे टॉप में दिखे। तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसके लिए आपको इस वीडियो को पूरा देखना है, तभी आप समझ पाओगे कि क्या वो प्रोसेस है जिससे आप ऐसा कर सकते हैं। जैसा कि आप मेरा Instagram आईडी अभी स्क्रीन पर देख रहे हैं, कोई भी अगर सर्च करेगा आप भी करके देख सकते हो, आपको सबसे टॉप में मेरा Instagram आईडी नज़र आ जाएगा। तो चलिए बता देते हैं आपको कौन सा वो ट्रिक है जिससे आप ऐसा कर सकते हैं। उससे पहले बता दूं, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर देना है ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो ट्रिक बताने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि आपको जो मैं ये ट्रिक बताने वाला हूँ, अगर आपको समझ में नहीं आता तो आपके लिए मैंने एक पोस्ट अपडेट किया है वेबसाइट पर, वहाँ पर आप जाके उस पोस्ट को रीड कर सकते हैं। उसमें सब कुछ लिखा हुआ है स्टेप बाय स्टेप, जो कि अब मैं आपको बताने वाला हूँ। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप उसको क्लिक करके जा सकते हैं और अच्छी तरह आप पढ़ सकते हैं। तो चलिए आपको बताता हूँ कि आपको करना क्या है। तो सबसे पहले आपको बता दूँ, दो अकाउंट्स के लिए मैं बताऊँगा, पहला पर्सनल अकाउंट और दूसरा क्रिएटर फिर बिजनेस अकाउंट। जैसा कि आप मेरा अकाउंट देख सकते हैं, मेरा बिजनेस अकाउंट है जो कि यूट्यूबर या फिर जिसका वेबसाइट होता है, जिसका बिजनेस होता है, ऐसे अकाउंट वो लोग बनाते हैं। अगर आप एक पर्सनल अकाउंट यूज़ करते हैं तो उसके लिए आपको क्या करना है पहले मैं वो बता देता हूँ। तो दो ट्रिक है इसको यूज़ करने का। पहला ट्रिक है कि आपको एट द रेट लगा के अपने Instagram आईडी को गूगल में सर्च करना है। इससे आपका जो लिस्ट है वो सबसे टॉप में आएगा, आपका Instagram आईडी सबसे टॉप में आएगा। आप इसको देख सकते हैं, मैं आपको डेमो भी दिखाऊंगा और आप खुद भी इसको करके देख सकते हैं। लेकिन एक बात मैं बता दूं, इसके लिए आपका जो Instagram आईडी है वो यूनिक होना चाहिए, मतलब जो नेम है वो यूनिक होना चाहिए। अब मैं आपको सर्च करके दिखाता हूँ, आप देख सकते हो मैं यहाँ पे सर्च कर रहा हूँ और सर्च के बाद सबसे टॉप में मेरा Instagram आईडी आ रहा है। अब मैं दूसरा तरीका आपको बताता हूँ। दूसरा तरीका है कि आपको जाना है गूगल में और W W W dot Instagram dot com लिख के स्लैश करके आपको अपना Instagram आईडी का यूज़र नेम डालना है। ऐसा करने के बाद आपका जो रिजल्ट आएगा उसमें आपका यूज़र नेम शो होगा। तो ये दो तरीका था, आपको मैं बता चुका हूँ पर्सनल आईडी के लिए। तो अगर आपका क्रिएटर या फिर बिजनेस अकाउंट है तो आपको बातों का ध्यान रखना है। सबसे पहले आपको जो आपका यूज़र नेम हो वो यूनिक होना चाहिए। दूसरा बात, आपका जो बायो है उसको आपको खाली नहीं छोड़ना है। जैसे कि आप जानते हैं एडिट प्रोफाइल में जाके अपना बायो आप लिख सकते हैं, तो आप अपना बायो ज़रूर लिखें, शॉर्ट में लिखें, लेकिन उसमें आप अपनी पर्सनल डिटेल्स डालें, अपने बारे में कुछ बताएं। और एक बात और, आप अपने वेबसाइट या फिर यूट्यूब चैनल का लिंक वेबसाइट वाले पेज में ज़रूर डालें। इससे यहाँ पे एसईओ अच्छी होती है और गूगल आपके इस चीज़ को इंडेक्स जल्दी करता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, आप जाके मेरे इंस्टाग्राम आईडी में वहाँ पे आपको दिख जाएगा कि वहाँ पे मैंने सब कुछ मेंशन करके रखा है। तो पहला जो दो तरीका मैंने बताया था पर्सनल आईडी के लिए, वो भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। लेकिन तीसरा तरीका मैं आपको बताता हूँ जो कि काफ़ी आसान है और इससे कोई भी व्यूअर, कोई भी विजिटर आपके आईडी तक आसानी से पहुँच सकता है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, इन सब बातों का ध्यान रखने के बाद आपको जाना है गूगल में और सर्च करना है अपने इंस्टाग्राम आईडी का यूज़र नेम। याद रखिए ये सिर्फ क्रिएटर या फिर बिजनेस अकाउंट के लिए है, पर्सनल अकाउंट में ये काम कर भी सकता है और नहीं भी कर सकता है। ये आपके फॉलोअर्स पर डिपेंड करता है और आपके आईडी कितने दिन पुराना है इस पर भी डिपेंड करता है। तो अगर नया आईडी है तो ये वर्क कर भी सकता है, नहीं भी कर सकता है। लेकिन अगर आप इस ट्रिक को यूज़ करते हो, इस जो मैंने सेटिंग बताया वो आप करते हो, तो 100% आपका रिजल्ट आपके आईडी के साथ शो होगा। तो यहाँ पे आपने देखा, मैंने यहाँ पे सर्च किया और सारा डाटा आपके सामने आ चुका है। तो आई होप आज का वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना। ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको इस चैनल पे मिलती रहेगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया या फिर फेसबुक पेज पे फॉलो नहीं किया तो कर लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर इस ट्रिक से रिलेटेड कोई भी दिक्कत आती है तो आप मेरे वेबसाइट पर जाके उस पोस्ट को रीड कर सकते हैं, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट ट्रिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।